अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है Maryum Adeel and welcome to my YouTube channel Maryum K yum meals. Viewers, आज स्पेशल बिगनर्स के लिए मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ जो नई कुकिंग स्टार्ट करते हैं और अगर उनकी रोटी सही नरम फूली फूली नहीं बनती है, आटा उनसे सही से नहीं गूंदना गूंदा जाता, मुश्किल लगता है। So this is very useful for them. Let's start what we need to do. तो कुछ टिप्स के साथ हम आटा गूंदते हैं। सबसे पहले आपने जो भी बर्तन में आटा लिया है वो बिल्कुल ड्राई होना चाहिए ताकि उसके साथ खुश्का जो भी आटा आप लेते हो वो चिपके नहीं। एंड then आप उसमें दो चम्मच घी का इस्तेमाल करें, इससे रोटी जो है हमारी काफ़ी अच्छी बनती है और नरम नरम भी बनती है और फूलती भी अच्छी है। अब आपने व्यूअर्स इस आटे के दरमियान में सुराख करना है और इसमें डालना है पानी और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपने खुश्का लेते जाना है और इसको पानी के साथ मिक्स करके आपने इसको गूंथते जाना है। व्यूअर्स, यहाँ पे मैं अपने खाली एक हाथ का इस्तेमाल कर रही हूँ, राइट हैंड का इस्तेमाल करनी कर रही हूँ। तो आपने एक हाथ से ही आटा आप आसानी गूंथ सकते हैं, एकदम आपने पानी ऐड नहीं करना है। अगर आप एकदम पानी ऐड कर लेंगे तो वो फिर बहुत ज़्यादा आटा नरम हो जाएगा। तो व्यूअर्स, थोड़ा थोड़ा पानी डालते डालते जाएं और दूसरे आटे के साथ इसको मिक्स करके आपने इसको अच्छे से इस तरह प्रेस भी करना है ताकि बीच में कोई गुठलियाँ ना बने। अक्सर व्यूअर्स आटा जो गूंदते हैं, जिन्होंने नया नया गूंदना स्टार्ट किया होता है, उनकी ये शिकायत होती है कि बीच में गुठलियाँ पड़ जाती हैं। तो ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी होता है कि आप थोड़ा सा पानी लें और उसको ये गूंदते वक्त इस तरह जब आप इसको प्रेस करेंगे तो इंशाल्लाह गुठलियाँ बिल्कुल नहीं बनेंगी। सो व्यूअर्स, आप जो इसको आटा गूंदते जाएंगे तो साथ साथ आप इसको राइट साइड पे रखती जाएं, फिर थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करके फिर राइट साइड पे रखते जाएं। जब काफ़ी थोड़ा बहुत जो आखिर में रह जाएगा खुश्का, उसके साथ भी हम फिर ये स्टेप रिपीट करेंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके व्यूअर्स, यहाँ पे बस आखिर में थोड़ा सा खुश्का रह गया था, उसको भी मैंने थोड़ा सा पानी से गूंद के अब आपने सारे इस आटे को मिक्स कर लेना है एक दूसरे के साथ। जब आपने देखना है कि आटा सही से जो है वो उसने बिल्कुल आ, आ, एक साथ जान पकड़ ली है, ठीक है, तो आपने फिर अपने दूसरे हाथ का इस्तेमाल करना है और दो से तीन मरतबा हम अपने दोनों हाथों का इस्तेमाल करके आटे को गूंदेंगे। साथ साथ व्यूअर्स, आपने सफाई का बहुत ख्याल रखना है। जितना भी साइड में ये आटा लगता जा रहा है आ, प्यारी प्यारी लड़कियों <laughs> क्योंकि ये स्पेशल बिगनर्स के लिए है, आप सफाई के साथ जितना कोई काम करेंगे उतने ही आपकी चीज़ अच्छी भी बनती है, काम करने का मज़ा भी आता है। सो साथ साथ सफाई का ख्याल रखना है। यहाँ पे एक से दो मरतबा मैंने आटा गूंदा है, ठीक है। एक साथ आपने खुश्का जितना भी था उसको गूंदते गए, राइट साइड पर रखते गए, फिर सब जब इकट्ठा हो गया तो उसको दो से तीन मरतबा आपने गूंदना है। हाथ थोड़े से इस तरह गीले करने हैं और छोड़ देना है। ज़्यादा गूंदने की मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, बिल्कुल इस तरह आपने इसको ढक करके रख देना है। सो फिफ्टीन से ट्वेंटी मिनट्स के बाद जब आपने देखना है आटे को तो वो बहुत अच्छा नरम मुलायम हुआ होगा, क्योंकि मैंने आटे जब हम लोगों ने पहले हाथ गीले करके आटे के ऊपर फेर दिए थे तो नमी जो होती है वो अंदर तक चली जाती है, उससे जो है आटा और नरम मुलायम हो जाता है। और हमने जो इसमें घी ऐड किया था उसकी वजह से भी ये आटा जो है इतना आपको सॉफ्ट दिख रहा होगा कि देखें बिल्कुल सही इसने जो है एक शेप में आ गया है और इतना नरम मुलायम आ गया है और ना ज़्यादा सख्त है कि आपके लिए गूंदना मुश्किल होगा और ना ज़्यादा नरम है कि वो बिल्कुल शेप में नहीं आती रोटी हमारी, बिल्कुल हाथ में ही नहीं वो आता है। तो व्यूअर्स यहाँ पे बिल्कुल आप भी जो लास्ट स्टेप है, जो टिप नंबर थ्री है कि आपने इसको ऐसे बॉक्स में बंद करना है कि बिल्कुल इसको कवर करके रखना है ताकि आटा काला ना हो। तो जब हमने रोटी बनाने लगे तो बिल्कुल इसी तरह फ्रेश हो। सो ये मैं आपके सामने एक रोटी भी बना रही हूँ। मैंने काफ़ी दफ़ा वीडियोस में रोटी को बेलना भी सिखाया है। आपने किनारों का बहुत ख्याल रखना होता है। सो किनारे पतले होने चाहिए। ये एक रोटी मैंने तवे पे डाली, जब वन साइड थोड़ी सी ब्राउन होगी तो आपने इसको टर्न कर लेना है। हल्के हल्के जब बबल्स आना स्टार्ट हो तो दोबारा आपने इसको टर्न करना है। अब आप देखें ज़रा सा मैं ऊपर प्रेस करूँगी कपड़ा तो कितनी रोटी ज़बरदस्ती फूल रही है। तो यही बात होती है कि अगर आटा अच्छा गूंदा हुआ होगा व्यूअर्स तो ऑब्वियसली रोटी भी अच्छी बनेगी। तो बहुत ही आसान तरीके से आपको मैंने आटा गूंदना सिखाया एक हाथ से, और कितने मज़ेदार तरीके से एकदम गूंदा गया। और इस तरह तरीके से अगर आप रोटी बनाएंगे तो आप एक साथ कितनी ज़्यादा रोटियां बना सकते हैं। सो मेरा मकसद था एक अच्छी सी बात आप तक पहुंचाना, because ये बिगनर्स के लिए है। This is a basic video. अगर आपको रोटी अच्छी बनानी आ जाएगी तो इंशाल्लाह आप हर काम बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर सकती हैं। तो इंशाल्लाह ताला मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, because I make every kind of videos, specially for beginners, for elders, for kids. So viewers मेरे साथ जुड़े रहिए। इंशाल्लाह मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह।